नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस video में बात करेंगे tula rashi वाले जातकों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहने वाला है, आपके व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे तथा आपको बताएंगे कि किस आदमी का साथ अगस्त का महीना पूरा बर्बाद कर सकता है, किस आदमी से आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत रहेगी, किस आदमी से आपको अपना साथ छोड़ देना चाहिए। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। video को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले video को लाइक करके channel को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। हम आपको इस video में स्पेशल बात करेंगे आपके लव लाइफ, आपके पारिवारिक संबंध और आपके व्यापार व्यवसाय के बारे में कि यह अगस्त का महीना आपके लिए कैसा रहेगा। इन तीन टॉपिकों पर विशेष रूप से हमारा यह पूरा video का विश्लेषण रहेगा। दोस्तों, आपके पारिवारिक संबंध की बात करें, पारिवारिक जीवन की, तो यह समय आपका होश उड़ाने वाला रह सकता है, आपका चौंकाने वाला रह सकता है, क्योंकि इस समय आपका कोई परिवार वाले की सच्चाई को जानकर आपको थोड़ा सा आश्चर्य हो सकता है, थोड़ा सा आप परेशान हो सकते हैं। हाल ही में जिनके साथ आप काफी ज्यादा बातें करते थे, अपनी सारी बातों को शेयर करते थे, आप जिसको समझते थे और हाल फिलहाल में अपना सारा समय जिसके साथ व्यतीत करते थे, आपको इग्नोर कर देते हैं और इस बात का प्रबल संभावनाएं नजर आ रही हैं। इससे आप ज्यादा घबराएं नहीं। आपसे भी थोड़ी गलतियां होती हैं। अगर कोई व्यक्ति, चाहे वो अपना हो, पराया हो, समाज का हो, कोई भी व्यक्ति हो, अगर वह इमोशनली होकर बातें अपने बयां करता है, अपनी बातों को, अपने दुखनुमा को सुनाता है, तो आप उनकी बातों पर आंखें मूंद के विश्वास कर लेते हैं। आपकी सबसे बड़ी कमजोरी यही है। अगर कोई छल कपट वाला व्यक्ति आपको चाहे तो आसानी से अपनी बातों में आपके दिल में घुसकर आपको आसानी से मूर्ख बना सकता है। तो इससे आपको बचने की इस समय भरपूर आवश्यकता है। मित्रों, अगर इस समय आप अपनी भावनाओं पर काबू कर लिया, भावनाओं पर कंट्रोल कर लिया, तो आप अपने बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल कर लिया, तो वह व्यक्ति जो कि आपको धोखा देने का प्रयास कर रहा है या आपको धोखा दे रहा है, वो ऑटोमेटिक ही दूर हो जाएगा। और अगर आप इन सभी बातों पर ध्यान दिए तो आपके जो घर वाले व्यक्ति हैं वो भी प्रसन्न होंगे और आपको नई जिम्मेदारियां सौंप सकते हैं, आपके कामकाजों का पदभार दे सकते हैं और आपके घर में जो भी पारिवारिक क्लेश हुआ करते हैं वो भी आपका शांत होगा। आपके पति पत्नी के बीच संबंध काफ़ी बेहतर होंगे। माता पिता के साथ भी आपके जो अनबन होता है या फिर आपके परिवार में किसी के साथ भी आपकी नहीं बनती है या आपके परिवार में रोजाना कभी न कभी गृह क्लेश हुआ करते हैं, वो भी आपका दूर होगा। लेकिन हाँ, आपके परिवार में भी इस समय आपको दो तरह के व्यक्ति दिख सकते हैं। पहला व्यक्ति जो आपके बारे में अच्छा चाहेगा, दूसरा व्यक्ति जो आपके बारे में बुरा चाहेगा और आपको बुरा चाहने वाले व्यक्ति से ही सावधानी बरतनी है। हालांकि यह आपको मालूम होगा कि आपके जो घर वाले व्यक्ति हैं, जो आपके परिवार वाले जो व्यक्ति हैं, वे आपकी सफलता को देखकर क्यों जलते हैं। अगर आप में पॉजिटिव बातें होती हैं या आप में सही बातें होती हैं, आपने जो सही कार्य भी किया होगा उसको वह इग्नोर कर देते हैं।
अच्छी बात होती है।
और आप में अगर गलती से भी नेगेटिव बातें आ गई, गलती से भी अगर आपने कुछ गलत नकारात्मक या अगर आपने कोई गलतियां कर दिया तो उसी के पीछे वे हाथ जोकर पड़ जाते हैं। परंतु बुरे व्यक्ति जो बुरा हैं, जो आपके बारे में बुरा सोचते हैं, यह आपको भी पता होगा कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो कि आपके बारे में बुरा चाहता है। बुरा व्यक्ति वालों को बताना चाहेंगे कि आप उन बुरा व्यक्ति वालों को भी समझना चाहिए कि हर व्यक्ति में पॉजिटिव बातें होती हैं, नेगेटिव बातें होती हैं, दोनों को कंपेयर करके चलना चाहिए। आप हमेशा किसी भी व्यक्ति को गलत नहीं ठहरा सकते और उनकी नकारात्मक जो कि नेगेटिव बातें होती हैं उन्हीं को पकड़ कर नहीं चल सकते, इसलिए उनको समझना चाहिए। लेकिन इससे आप घबराएं नहीं, ना ही किसी के आगे अपने शर्मिंदा महसूस हो और ना ही किसी के आगे सर झुकाएं। इस समय आपको एक ही काम करना है, वो करना है क्या कि आपको इस समय अपनी भावनाओं पर काबू करना है। आपको अपने बुद्धि, अपने दिमाग का उपयोग करना है। वो जो आपका षड्यंत्र करने वाला व्यक्ति है, जो आपके परिवार में जो आपको हमेशा ऐसे प्रतीत करवाता है कि आपने हमेशा गलत ही कार्य किया है, उन व्यक्तियों से आपका ऑटोमेटिक रिश्ता खत्म हो जाएगा, या फिर ऐसा कहें तो वह व्यक्ति आपके ऊपर लालछन जो लगाते हैं वो अब लगाना बंद कर देंगे। और आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि जब भी आप सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते हैं, जब भी आपको कोई बड़ी सफलता हासिल होती है, बड़ी सफलता हो छोटी सफलता हो, अगर आप खाने लायक हैं और आपको खाना अच्छा खासा मिलता है, कपड़े भी आप अच्छा खासा पहनते हैं और आपका ऑफिस में भी, कार्यालय में ही या फिर व्यापारी व्यापारी जो भी आपके कामकाज हैं वो अगर आपका अच्छा खासा चलता है तो वे वो देखना पसंद नहीं करते, उन्हीं से उनको जलन होती है और वे हमेशा अंदर ही अंदर कुराते हैं, अंदर ही अंदर आपके ऊपर जो है क्रोध की भावनाओं को प्रज्वलित करते हैं। ऐसे में इन व्यक्तियों से सावधान आपको रहने की जरूरत रहेंगे। मित्रों, आप अगर व्यापारी वर्ग के जातक हैं, व्यवसायी हैं या फिर अगर आप नौकरी पेशा वाले हैं तो अक्सर आपने ये नोटिस किया होगा कि आपके घर में जो आपके बारे में बुरा चाहते हैं वो हमेशा देखना चाहते हैं कि आप हमेशा असफलता खाओ, हमेशा आप ठोकरे की आपको जो है हमेशा ठोकरे ही खाओ, आपको ठोकरे ही मिले। वो कभी ये नहीं चाहते कि आप तरक्की करो या कभी ये नहीं चाहते कि आप बड़ा अपने जीवन में कुछ बड़ा करो। और अगर आपका व्यापार व्यवसाय में भी कोई रुकावटें आती हैं तो आपने अक्सर देखा होगा कि आपका कोई ना कोई परिवार का ही व्यक्ति संलग्न होता है। यह खैर बात यह है, अलग बात है कि आपको उस समय नहीं मिल पता चलकर बाद में पता चलता है कि आपका जो व्यापार में लॉस हुआ है या घाटा हुआ है या आपके जो रुकावटें या अड़चने आई हैं वो आपके ही परिवार वाले परिवार वाले व्यक्ति के कारण ही आया है। इसलिए आप उन परिवार वालों को जो परिवार वाले व्यक्ति हैं जो ऐसे इन गुणों के कारण हैं, उनको आप चिन्हित करें और उनसे आप अपने दिमाग और बुद्धि से उनको दूर करने की कोशिश करें, उनको आप हराने की कोशिश करें। अब बात करें आपके लव लाइफ की, तो ये मेल और फीमेल दोनों के लिए video है, इसलिए video को पूरा अवश्य देखें तथा हमारे द्वारा जो कही गई बातें हैं उनको आप समझने की विशेष तौर पर कोशिश करें। अगर किसी व्यक्ति के साथ अगर आप इस समय संबंध जोड़ना चाहते हैं तो आपको अपने जीवन साथी को समझना होगा। आपके जीवन साथी की सेहत में थोड़ी सी यहाँ पे दिख रहा है कि थोड़ा सा उसमें गड़बड़ हो सकता है, उनका स्वास्थ्य थोड़ा सा आपको व्याकुल या परेशान कर सकता है, लेकिन हाँ, महीने के अंत होते होते और उनके स्वास्थ्य में काफ़ी सुधार होगा। लेकिन फिर भी आपके जीवन साथी के परिवार में या फिर आपके जीवन साथी को ही कोई दुर्घटना होने की आशंका इस समय नजर आ रही है, इसलिए आप जीवन साथी की विशेष रूप से देखरेख करें और इसके कारण आपका जीवन साथी थोड़ा सा बेचैन हो सकता है। और इस समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको कोई भी बात को मनवाने का, कोई भी विचार या कोई भी सोच को मनवाने का उन पर प्रेशर नहीं देना है। tula rashi के जातकों को बताना चाहेंगे कि आप में एक कमजोरी यह भी होती है कि अगर आपको कोई काम करवाना हो या किसी पर अपना दबाव डालना हो, किसी से बात मनवाना हो, जीवन साथी से कोई बात मनवाना है, दोस्तों ये video दो, मेल और फीमेल दोनों के लिए है तथा हम जो कह रहे हैं उनको बुरा मत मानिएगा, आप जरूर गौर से सुनिए कि हम क्या बोल रहे हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आप में अगर कोई बात किसी को मनवाना है तो आप इमोशनल हो जाते हैं, अगर कोई बात आपका नहीं मानता है तो आप क्रोधित हो जाते हैं, मन ही मन अपने अंदर एक क्रोध की भावनाओं को प्रज्वलित कर लेते हैं, आप कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन आपको सामने वाले व्यक्ति की मजबूरियों को समझने का प्रयास अवश्य करना चाहिए। मजबूरियों को समझें, वह क्या करना चाहता है या कैसे वो रह रहा है या किस परिस्थितियां में है, वो भी आपको जरूर देखना चाहिए। उनकी भी मन की भावनाओं को आप देखें। अगर आप उनसे समय की मांग कर रहे हैं तो आपको समय आखिर क्यों नहीं दे रहा, या अगर आप जीवन साथी को कभी कॉल लगाते हैं, अगर वह आपका कॉल सही समय पर रिसीव नहीं कर पाता है, आप बोलते हैं कि हमारा फ़ोन कॉल एक बार में आप पिकअप नहीं करते हो, एक बार में हमारा फ़ोन नहीं उठाते हो, वगैरह वगैरह बहुत सारी बातें हैं जो कि इस video में आपसे नहीं कहा जा सकता। और आप इन बातों को समझने का प्रयास करें, अपने जीवन से जरूर रिलेट करें, तो आपको उनकी मजबूरियों को समझने की आवश्यकता है। इन सब पर ध्यान दें। आपको सबसे पहले यही टॉपिक को कवर करना है कि कोई भी व्यक्ति हो उसकी मजबूरियों को समझना है, किसी के भी प्रति, चाहे जीवन साथी हो परिवार का कोई सदस्य, आप उनके प्रति शक की भावनाओं को न लाएं। शक की भावनाओं पर अगर आपने शंका की भावनाओं पर काबू कर लिया और तो आपका जीवन साथी भी प्रसन्न रहेगा, माता पिता भी प्रसन्न रहेंगे। बहुत सारे व्यक्तियों को क्या होता है कि आप मेरी बातों का बुरा मत मानिएगा, ठीक है।
आपके संपूर्ण जीवन की बात कर रहे हैं हम। बहुत सारे व्यक्तियों की आदत होती है कि कि अगर कोई बात पकड़ा गया, एक बार किसी व्यक्ति का झूठ पकड़ा गया तो बार बार आप उनका शक करने लगते हैं, उनको ऐसा महसूस करवाते हैं या अपने अंदर ही एक ऐसा कीड़ा अपने आप अंदर जन्म हो लेता है कि आपके अंदर शक की भावनाएं ऑटोमेटिक ही ज्वलित हो जाती हैं, शक आप करने लगते हैं। आप यकीन मानिए, कोई भी व्यक्ति है वो आपसे अगर झूठ बोलता है, बहाना करता है, तो उनके पीछे भी कोई ना कोई मजबूरियां जरूर होती हैं। कोई व्यक्ति शौक से आपसे झूठ या बहाना नहीं करता है, इसलिए आप शक ना करें। आपके अंदर जितने भी tula rashi के दर्शक हैं उनके अंदर ये जरूर बीमारी होती है। आप जरूर अपने शक को, अपने दिमाग को शांत रखने की कोशिश करें, किसी पर भी अनावश्यक शक ना करें। खासकर आप अपने जीवन साथी के साथ प्यार देने का प्रयास करें। इस समय जो है आप अपने जीवन साथी को जितना ज्यादा प्यार करेंगे, जीवन साथी भी आपका उससे सूद समेत आपको प्यार लौटाएगा, आपसे वो स्नेह करेगा, आपसे वो लालसा या आपके साथ वो ज्यादा से ज्यादा टाइम को स्पेंड करेगा, आपकी सभी जरूरतों को पूरा करेगा तथा आप जिस भी प्रकार की चाहत अपने जीवन साथी से रखते हैं वो आपको जरूर आपके साथ संलग्न कर सकता है। आप मेरी बातों पर यकीन मानिए, अगर इन सभी बातों पर आपने ध्यान दे दिया तो आपके लव लाइफ, पारिवारिक जीवन और आपका जो भी संबंध है वो काफी अच्छा रहेगा। इन सभी का रिजल्ट देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो दोस्तों, हम अपने video में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर इन सभी बातों का जीवन में, अगर आपके जीवन में हल्का सा भी तथ्य है, अगर हमारी बातें आपके जीवन से मिलती जुलती हैं तो आप अपना कमेंट में प्रतिक्रिया जरूर दें तथा अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्याएं हैं तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं या हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। मैसेज करने का लिंक जो है video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सोशल मीडिया पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आपको फ्री में सारा कुछ आपको बता दिया जाएगा, आपकी समस्याओं का समाधान कर दिया जाएगा। मित्रों, ऐसे में आपका दिन शुभ हो, आपका दिन बेहतर बने, आपके सभी इच्छाएं पूरी हो, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय माता।